नमस्कार।
नमस्कार।
महाराष्ट्र के आराध्य दैवत छत्रपति शिवाजी महाराज के पदस्पर्श से पावन संत श्रेष्ठ ज्ञानेश्वर महाराज, तुकाराम महाराज के पदस्पर्श से पावन ये पुण्य नगरी में बारामती लोकसभा चुनाव संघ से मैं दत्तात्रेय वसंत चौधरी प्रधानमंत्री से ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि बीजेपी और बाकी पार्टी में आप क्या अंतर देखते हैं? और दूसरा सवाल ये रहेगा कि हम किस तरह से लोगों के बीच में ये बात पहुंचाएं कि क्यों बीजेपी ही देश की आशा और आकांक्षा पर खड़ी उतर सकती है। धन्यवाद।
दत्तात्रेय जी, ये बूथ के कार्यकर्ता हैं और कार्यकर्ता के संबंध में बात हो रही है तो मैं सबसे पहले शुरुआत करूंगा। देखिए, भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की पार्टी है, कार्यकर्ताओं द्वारा बनाई गई पार्टी है और देश के लिए समर्पित पार्टी है। पार्टी में कार्यकर्ताओं की आवाज और अर्ज, उसी को सर्वोच्च प्राथमिकता दी जाती है। मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं कि अगर कोई पार्टी ऐसी है जो वास्तव में पूरी तरह से लोकतांत्रिक सिद्धांतों का पालन करती है तो वह भारतीय जनता पार्टी है। लोकतंत्र हमारी रगों में है, हमारे संस्कारों में है और यही कारण है कि देश की जनता हमसे एक स्वाभाविक जुड़ाव महसूस करती है। हमारी पार्टी में कोई भी निर्णय इस बात से नहीं होते हैं कि एक व्यक्ति या एक परिवार का इस विषय में उसका क्या इच्छा है या क्या चाहता है, बल्कि हमारे यहां निर्णय इस बात से होते हैं कि कार्यकर्ता क्या चाहता है। और इसलिए कहा जाता है कि देश में ज्यादातर केसेस में परिवार ही पार्टी है, लेकिन भाजपा में पार्टी ही हमारा परिवार है। देश में ज्यादातर पॉलिटिकल लीडर्स कांग्रेस गोत्र के हैं, यानी वो कांग्रेस संस्कृति में ही पले बढ़े हैं, संस्कारित हुए हैं। जब मैं कांग्रेस मुक्त भारत की बात करता हूं तो उसका मतलब यही है कि हम भारतीय राजनीति में से कांग्रेस कल्चर को खत्म करना चाहते हैं। जब मैं इस बात की बात करता हूं तब मैं जरा बारामती के कार्यकर्ताओं से पूछना चाहता हूं, क्योंकि यहां पर कांग्रेस कल्चर किसी न किसी रूप में बहुत नीचे तक पहुंचा हुआ है और इसलिए आपको भली भांति पता है कि कांग्रेस कल्चर क्या होता है। लेकिन मैं बारामती के लोगों से सुनना चाहूंगा कि बताइए आपके हिसाब से कांग्रेस कल्चर का मतलब क्या है? बताएंगे बारामती के कोई? कोई बोलेंगे क्या? आपकी आवाज मुझे नहीं सुनाई दे रही है।
प्रधानमंत्री जी, पुणे जिले में बारामती लोकसभा क्षेत्र आज तक इस क्षेत्र का जिन्होंने नेतृत्व किया है, यहाँ पे जातीयवाद, पारिवारिक भ्रष्टाचार, ये इनका मकसद है और आज तक इन्होंने ये किया है।
हाँ,
आपके माध्यम से ये खत्म हो रहा है, इसलिए ये सब एक गुट, एक एकजुट हो रहे हैं और अपने खिलाफ, बीजेपी के खिलाफ इन्होंने एकजुट भी हुए हैं। फिर भी इस बार आपको और भारतीय जनता पार्टी को कोई रोक नहीं सकता।
चलिए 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 चलिए, हाँ चलिए आगे चलिए, मैं, मैं, मैं आगे चलता हूं। चलिए, अब आप देखिए, हम में से हर एक जानता है कि कांग्रेस कल्चर का मतलब है कैसी कैसी बुराइयों से भरा हुआ है। अगर यदि इनमें से कोई बुराई हमारे में आती है, इसका मतलब कांग्रेस हमारे अंदर भी घुस रही है। आप सब लोग बारामती से हैं, सब जानते हैं कि कांग्रेस पार्टी ने वहां के सर्वोच्च नेता के साथ कैसा कैसा व्यवहार किया। मैं व्यक्तिगत रूप से उनका सम्मान करता हूं। उन्होंने कई वर्ष तक सार्वजनिक जीवन में रहते हुए जनता के लिए काम किया है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हुए होते हुए उनके साथ कांग्रेस ने बहुत ही अपमानजनक व्यवहार किया। हम भी गुजरात में थे, सुना करते थे कि अब सही गलत क्या था यह तो भगवान जाने, पर कहते हैं कि उनकी गलती सिर्फ इतनी सी थी कि उन्होंने कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बनने के लिए अपनी दावेदारी पेश की। सिर्फ इस बात के लिए उन्हें रातों रात पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। ऐसा सिर्फ परिवारवादी पार्टियों में ही हो सकता है।
और सबसे मजेदार बात यही है कि वही पवार साहब जिनका कांग्रेस ने अपमान किया था, एक बार फिर से वे कांग्रेस के पाले में चले गए। हमारी पार्टी वह है जो भारत के लोकतंत्र की सुरक्षा में हमेशा सबसे आगे रही है। आपातकाल का विरोध करने में हमारे लाखों कार्यकर्ता सबसे आगे थे। आज भी हमारे बहुत सारे कार्यकर्ता राजनीतिक हिंसा के शिकार हो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी हमारे कार्यकर्ता लोगों के हक की लड़ाई लड़ रहे हैं। अब आप देखिए, पश्चिम बंगाल में वहां की सरकार ने लोकतांत्रिक तरीकों से चुनाव नहीं होने दिए, क्योंकि वो जानते थे कि अगर स्वतंत्र और निष्पक्ष तरीके से चुनाव होते तो उन्हें बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ता। वे तानाशाही के रास्ते पर चलने, चलते रहे, लेकिन हम लोकशाही के लिए प्रतिबद्ध हैं और हमेशा उसी रास्ते पर चलेंगे।